नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 और 14 जुलाई तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि आपने बहुत दिन ऐसी जिंदगी जिए हैं जिनमें आपको लोगों ने दुख दिए हैं, जिनमें आपने मेहनत का फल अभी तक नहीं पाया है। आप लगातार मेहनत किए हैं, लेकिन दोस्तों उनका जो परिणाम आपको मिलना था वह नहीं मिल पाया है। दोस्तों, आपने ऐसे बहुत दिन गुजार दिए जिनमें आपकी कोई गलती भी नहीं थी और उनका भी सजा आपको मिला है। दोस्तों, आपने ऐसे कई दिन गुजारे हैं जिनमें आपको आंखों से आंसू रोना पड़ा है, दिल से आपको बहुत ही ज्यादा जख्म मिला है। आप चाहते थे कि आपके सपने सच हो जाए, लेकिन दोस्तों फिर भी आपके सपने सच नहीं हुए। इस तरह की जिंदगी आप बहुत ही जी लिए, लेकिन दोस्तों अब और नहीं। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आने वाले दो दिनों के अंदर आप सभी की किस्मत बदलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के जीवन काल में भगवान माँ लक्ष्मी की चमत्कार चलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि भगवान माँ लक्ष्मी को धन के देवता के नाम से जाने जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी अपने भक्तों को निराश नहीं देख सकती, उन्हें कर्मों का फल माँ लक्ष्मी अवश्य देते हैं। इसीलिए दोस्तों माँ लक्ष्मी को धन के देवता भी ज्योतिष शास्त्रों में कही जाती है। जी हाँ दोस्तों, और कल से आने वाले दो दिनों में आपके जीवन काल की जो कर्मों का फल है वह आपको मिलेगा और पिछले समय की तमाम परेशानियों से आपको छुटकारा मिलेगा और पिछले समय की तमाम मेहनत का फल मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, हर एक दिन का हर एक पल का आपको यह समय हिसाब मिलने वाले हैं। जितने भी दोस्तों आप अपने जीवन काल में मेहनत किए हैं उनका सभी परिणाम आपको प्राप्त होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आप यह बात तो जानते हैं कि भगवान के घर देर है, लेकिन दोस्तों अंधेर नहीं। जी हाँ दोस्तों, पिछले समय का मेहनत का फल आखिर अब आपको मिल ही गया। जी हाँ दोस्तों, हालांकि दोस्तों यह बात सच है कि भगवान साक्षात दर्शन नहीं देते, लेकिन दोस्तों अगर भक्त अच्छे कर्म करते हो, भगवान के प्रति अच्छे विश्वास से दिल से चाहते हो तो दोस्तों भगवान को किसी न किसी रूप में अवश्य आना पड़ता है और अपने भक्त की मदद करते हैं और उनकी कर्मों का फल देते हैं। और दोस्तों यह समय भी भगवान माँ लक्ष्मी रूप बदल कर आप सभी के जीवन काल पर आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और आप सभी के जीवन काल में ये सभी बड़ी खुशखबरी आपको अगले दो दिनों में मिलने वाले हैं। तो दोस्तों अगले दो दिनों के अंदर आपको कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरी मिलेगा, साथ ही साथ दोस्तों अगले दो दिनों के अंदर आपको कौन-कौन सी विशेष बातों का अब ध्यान रखना है, दोस्तों, माँ लक्ष्मी को धन के देवता कहते हैं और भक्तों के कर्मों के अनुसार धन देते हैं। तो दोस्तों, आपको आगे अच्छे कर्म करने होंगे और जो सावधानियां हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, इन्हें दोस्तों ध्यान से सुनना होगा, तभी दोस्तों माँ लक्ष्मी की सभी खुशखबरी आप प्राप्त कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, उससे पहले दोस्तों जो भी माँ लक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से श्रद्धा विश्वास से जय माँ लक्ष्मी लिखकर माँ लक्ष्मी के स्मरण कर लें। दोस्तों यकीन कीजिए कि माँ लक्ष्मी की कृपा आप सभी के जीवन काल पर बरसेगी, आप सभी की सभी समस्याएं खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों जरूर कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी लिखिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो में हम सभी महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में बात करेंगे कि आने वाले दो दिनों के अंदर माँ लक्ष्मी जी के आसीम आशीर्वाद से अब आप सभी के जीवन काल में जो ग्रहों की स्थिति होगी, इनके साथ साथ आपको कौन कौन से बड़े खुशखबरी मिलने वाले हैं, किन किन क्षेत्रों को लेकर आपको सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में आपके प्रत्येक क्षेत्र में क्या क्या सुधार होंगे, तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण जी के एक बहुत ही अच्छे परम ज्ञान से, एक बहुत ही अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपके आने वाले जीवन काल में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी और यह ज्ञान, यह बातें आगे चलकर आपके लिए बहुत ही कामयाबी साबित होंगे। जी हाँ दोस्तों, कि एक तपस्वी अपने उद्देश्य में शिष्यों से बार बार कहता था, कन कन में है भगवान, संसार में ऐसी कोई वस्तु और स्थान नहीं है जहाँ भगवान न हो। प्रत्येक वस्तु को भगवान मानकर उसे नमन करना चाहिए। यही उनकी शिक्षा का निचोड़ था। उनका एक शिष्य कहीं जा रहा था, सामने से एक हाथी तेजी से दौड़ता हुआ आया। महावत लगातार चिल्लाए जा रहा था, हट जाओ हट जाओ, हाथी पागल हो गया है। शिष्यों को गुरु का कथन याद आया, वह वहीं खड़ा का खड़ा रहा, यह सोचकर कि मेरी तरह हाथी में भी भगवान का वास है, भगवान को भगवान से कैसा डर। वह रास्ते के बीच में ही डटा रहा। यह देखकर महावत क्रोध से चिल्लाया, हट जाओ, क्यों मरने पर तुले हो। पर शिष्य अपनी जगह से एक अंगुली भी इधर उधर नहीं हुआ। पागल हाथी ने उसे सूंड में लपेटा और घुमाकर फेंक दिया। बेचारा घायल शिष्य वहीं पड़ा कहारता रहा, पर उससे अधिक पीड़ा इस बात थी कि भगवान ने भगवान को मारा। उसके सहपाठी उसे उठाकर आश्रम में ले गए। उसने गुरु से कहा, आप तो कहते थे कि प्रत्येक वस्तु में भगवान है, देखो हाथी ने मेरी कैसे दुर्गति की है। गुरु ने कहा, यह सत्य है कि प्रत्येक वस्तु में भगवान है, निश्चित ही हाथी में भी भगवान का वास है, परंतु महावत में भी तो भगवान है। तुम उसकी चेतावनी सुनकर मार्ग से हट क्यों नहीं गए? गुरु की बात सुनकर शिष्य को अपनी भूल का एहसास हुआ।
जी हाँ दोस्तों, किसी शिक्षा को आधी अधूरी समझकर उसे प्रयोग में लाना बुद्धिमानी नहीं बल्कि मूर्खता है। तो दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण जी का यह परम ज्ञान, यह बातें अगर आपको अच्छी लगी हो, इन्हें आप समझ पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों, इसी के साथ बात करते हैं कि आने वाले यह दो दिनों के अंदर में स्वयं माँ लक्ष्मी आपको कौन-कौन से कर्मों के फल देने वाले हैं। आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में, आपके प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या खुशखबरी, क्या-क्या चमत्कार करने वाले हैं, बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों, इन दो दिनों का समय अवधि में आपके जीवन में ढेर सारी खुशखबरियां आने वाली हैं। वहीं आपको यह भी बता दें कि आपका जीवन का एक अच्छा समय शुरू हो चुका है। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि ज्योतिष का कहना है कि अब आपका बंद किस्मत खुलने वाला है। और हाँ दोस्तों, बताया तो यह भी गया है कि आपकी कुंडली में अब अचानक बड़ा उलटफेर हुआ है, जिसकी वजह से आपको बहुत ही खुशखबरियां मिलने वाले हैं। अब आप लोगों के आने वाले जीवन में किस्मत का पूरा का पूरा साथ मिलने वाला है। इतना ही नहीं दोस्तों, आपके जीवन में धन संपत्ति जो भी परेशानी चली आ रही थी, समस्त परेशानियों का अब चुटकियों में माँ लक्ष्मी समाप्त कर देंगे और आपको पैसों से आर्थिक तंगियां दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों ध्यान रखें कि यह खुशखबरी आपको किसी न किसी तरह से फोन कॉल से, बिजनेस व्यापार से या फिर आपको पुश्तों पुराना धन अचानक या लक्ष्मी माँ की कृपा से मिल सकते हैं। अब आपके सारे सपने क्षण भर में दूर हो जाएंगे। दोस्तों, अपनी विचारधारा तथा योजनाओं पर अमल करने का उचित समय है। आप अपने कार्य को बेहतरीन तरीके से पूरा करने में समक्ष रहेंगे। घर की देखरेख तथा सुख सुविधाओं संबंधित कार्यों में भी आपका बेहतरीन समय व्यतीत होगा। घर में नजदीकी लोगों का आगमन होगा और माहौल सुखनामा रहेगा। आपके मस्तिष्क में नई नई योजनाएं बनेगी जो कि घर तथा व्यवसाय दोनों के लिए बेहतरीन साबित होंगे, इसलिए उन पर तुरंत अमल करना भी शुरू करें। ग्रह गोचर बहुत ही अनुकूल है। आपकी कोई आर्थिक योजना भलीभूति हो सकती है। अधिकतर काम सुचारू रूप से बनते जाएंगे। मन में सुकून और शांति रहेगी। किसी विशेष कार्य को पूरा करने के लिए चल रहे आपके प्रयासों को आज कामयाबी मिल सकती है। सामाजिक दायरा बढ़ेगा तथा कई प्रकार की गतिविधियों में व्यस्तता भी रहेगी। घर की सुख सुविधाओं संबंधित खरीदारी परिवारजनों के साथ सुखनामा समय व्यतीत होगा। किसी भावी लक्ष्य की प्रति संभव है आपके प्रयासों में भी गति आएगी। साथ ही पिछले कुछ गलतियों से सीखकर अपनी कार्य प्रणाली में सुधार लाना कामयाबी देगा। कोई शुभ समाचार मिलने से आप अपने अंदर आत्मविश्वास और नई ऊर्जा महसूस करेंगे। अब अपनी कार्य प्रणाली में बेहतरीन सुधार लाएंगे। किसी विशेष कार्य के प्रति आपकी मेहनत कामयाब होगी। किसी विशिष्ट व्यक्ति मुलाकात भी हो सकती है। सुकून पाने के लिए आध्यात्मिक गतिविधियों में भी कुछ समय जरूर व्यतीत करें। दोस्तों, इन दिनों में आपको कुछ सावधानियां भी बरतने की जरूरत है, तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। दोस्तों, निवेश संबंधी कार्यों को फिलहाल टाल दें। इस समय रुपए पैसे संबंधित कोई भी निर्णय लेना नुकसान दे सकता है। अपने प्रतिद्वंदियों की गतिविधियों को नजरअंदाज न करें।
आप किसी साजिश या षड्यंत्र में उलझ सकते हैं। इन बातों को आप अवश्य ध्यान रखें। दोस्तों, आज किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति से मिलने का अवसर प्राप्त होगा। धार्मिक क्रियाकलापों में भी व्यवस्था रहेगी, जिसमें तन और मन दोनों प्रफुल्लित रहेंगे। आलस को अपने ऊपर हावी न होने दें, क्योंकि इसकी वजह से आपकी कई महत्वपूर्ण कार्य रुक सकते हैं। व्यर्थ की गतिविधियों में खर्चे की अधिकता रहेगी। किसी को पैसा उधार न दें, न तो आपसी की उम्मीद नहीं होगी। किसी व्यवसाय में साझेदारी की योजना बन रही है तो तुरंत उस पर अमल करें। इस समय परिस्थितियां लाभदायक है। साथ ही धन प्राप्ति के गृह योग बने हुए हैं। कार्य क्षेत्र में किसी प्रकार का परिवर्तन करना भी लाभदायक रहेगा। व्यवसायिक गतिविधियों इन दिनों में सकारात्मक हलचल का समय है। महत्वपूर्ण ऑर्डर मिलने से आर्थिक स्थिति काफी बेहतर हो जाएगी। दोस्तों, आपकी योजना सफल रहेगी। आने वाले दिनों में इनके उचित परिणाम प्राप्त होने वाले हैं। दोस्तों, आप पिछले समय में जिन कामों को आप पूरा करने के लिए कोशिश कर रहे थे, माँ लक्ष्मी की कृपा से वह पूरे होते जाएंगे। इनकम बढ़ने की भी प्रबल संभावना बन रही है। युवाओं को अपने करियर से संबंधित अच्छे मौके मिल सकते हैं। वहीं दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी के बीच घर की किसी समस्या को लेकर वैचारिक मतभेद रहेंगे। प्रेम संबंध में एक दूसरे के प्रति सम्मान की भावना रहेगी। पति पत्नी पारिवारिक व्यवस्था को लेकर कुछ परेशान रहेंगे। प्रेम संबंध को विवाह के लिए पारिवारिक स्वीकृति मिलेगी। वहीं दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो सिर दर्द व मानसिक थकान रहेगी। कुछ समय अपने रुचिपूर्ण कार्य में समय लगाने से सुकून मिलेगा। स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु वर्तमान वातावरण की वजह से अपना खान पान और दिनचर्या में समेत रखें। जैसे तो बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, माँ लक्ष्मी को ये फूल अति प्रिय है और माँ लक्ष्मी स्वयं कमल के फूल पर विराजमान रहती है। शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी की पूजा करते समय अपने हाथों में कमल या गुलाब का फूल रखें और उनको माता लक्ष्मी के चरणों में अर्पित कर दें। मान्यता है कि ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है और तरक्की के योग बनते हैं। दोस्तों, शुक्रवार के दिन घर के बनी हुई पहली रोटी गाय को खिला दें, इससे आपकी धन आवक बढ़ेंगे। मैं दोस्तों आप बात करता आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक छह है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी की आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।